Dengue, बारिश का मौसम पीक पर है। बारिश के मौसम अच्छी तो लगता है, बच्चों को भी बारिश में खेलने में बड़ा मज़ा आता है, लेकिन बारिश अपने साथ काफ़ी बीमारियां लेकर आती है और उसमें सबसे बड़ा जो विलन है या बीमारी है वो है डेंगू। स्पेशली दिल्ली और उसके आसपास के एरिया में हर साल डेंगू अपने चरम पर होता है और बच, बच्चे बड़े दोनों ही इक्वली अफेक्टेड होते हैं। तो देखते हैं कि भाई डेंगू फैलता कैसा कैसे है। डेंगू यूजुअली मच्छर के काटने से होता है और जो डेंगू का मच्छर होता है उसमें ख़ास बात ये होती है कि ये दिन के समय निकलता है और साफ़ पानी पे पनपता है और इस मच्छर का नाम होता है क्यूलेक्स। यह डेंगू का मच्छर यूजुअली जब बच्चे मैदान में खेलने जाते हैं शाम के समय या दिन के समय, तब बच्चों को काट लेता है, या हमारे घर के वातावरण में कहीं पानी इकट्ठा होता है, कूलर का पानी या टायर में या मटकी में पानी, तो वहाँ से यह मच्छर बच्चों को काट लेता है, जिससे बच्चे डेंगू से संक्रमित हो जाते हैं। डेंगू का सबसे शुरुआती होता है बहुत ही हाई ग्रेड fever, 102, 103, 104 इस तरीके से बुखार आता है। बच्चे डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं, गले में दर्द, जीभ उनकी कई बारी लाल रंग की हो जाता, हो जाती है। इसके साथ पेट में दर्द हो सकता है, सर दर्द, उल्टियाँ, कभी-कभी बच्चे को दस्त भी हो सकते हैं। इसमें ख़ास बात यह है कि जब बुखार दो या तीन दिन के बाद थोड़ा सा कम होता है तो शरीर में कुछ लाल रंग के चकत्ते निकलने लगते हैं और एक कैपिलरी लीक फिनोमिना होता है, जिसकी वजह से बच्चा डिहाइड्रेटेड हो सकता है और बच्चे को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ता है। यही वह समय है जब प्लेटलेट काउंट भी गिरना शुरू होते हैं। तो यदि बच्चे को ये सारे लक्षण हैं और बुखार बहुत ज़्यादा तेज़ है, 103, 104, उनके शरीर में कुछ चकत्ते वगैरह निकल रहे हैं, तो आप अपने पीडियाट्रिशियन से संपर्क करें तथा उसकी जांच करके यह पता करना काफ़ी आवश्यक हो जाता है कि बच्चे को बुखार डेंगू की वजह से आ रहा है या किसी अन्य बीमारी की वजह से। डेंगू में जो कुछ चीज़ें हैं याद रखने की, ध्यान योग्य बातें ये हैं कि इसमें हाइड्रेशन बच्चे का काफ़ी मेंटेन करना पड़ता है। प्लेटलेट गिरना कोई ख़तरनाक चीज़ तभी होती है जब प्लेटलेट की मात्रा 20 या तीस हज़ार से कम होती है और तभी अस्पताल में भर्ती कराने का इंडिकेशन होता है। किंतु उससे पहले जब आप घर में बच्चे को मैनेज करते हैं तो बुखार के लिए पैरासीटामॉल का ही प्रयोग करें, किसी अन्य दवा का मेफेनिक एसिड या आइबुजेसिक का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह के बिना मत करें, क्योंकि यह दवाइयाँ जो होती हैं यह प्लेटलेट की संख्या को और ज़्यादा गिरा देती हैं। साथ में हाइड्रेशन मेंटेन करना, मतलब ढाई से तीन लीटर पानी कम से कम बच्चे को रोज़ पिलाना ही है। पानी या लिक्विड किसी भी फॉर्म में, ओ आर एस भी दे सकते हैं, जिससे यदि आप घर में यह सारी चीज़ें करते हैं तो बच्चे के जो हॉस्पिटल, हॉस्पिटल एडमिशन रेट है, यानी अस्पताल में भर्ती होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है।